नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? तो आज का जो वीडियो है इसमें एक अच्छा रिस्पांस देखने के बाद ro और ARO का काफ़ी बच्चे इच्छुक हैं हमसे जुड़ने के लिए। तो इसको देखते हुए हम लोग ro और ARO का जो सिलेबस है और उसके स्ट्रेटजी को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं। देखिए, सबसे पहले आप समझ जाइए कि हम लोग प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम है, सब सारी चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे, मेंस परीक्षा का जो है, मुख्य परीक्षा का। लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा जो टेस्ट सीरीज होगा, है ना, टेस्ट सीरीज हम लोग हर एक वीडियो के बाद आपको देंगे, ठीक है। और वो टेस्ट सीरीज सेक्शन वाइज होगा। जैसे मान लो कि मैं सामान्य विज्ञान पढ़ा रहा हूँ, उसका लेक्चर दिया गया आपको, तो जो पढ़ाया गया ना उसी से रिलेटेड लेक्चर आपको मिलेगा, उसी टॉपिक से रिलेटेड, है ना, उस टॉपिक से ही कंफ्यूजन सारी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो हमारा जिम्मेदारी है कि आपकी हर एक कन्फ्यूज़न को क्लियर करना, चाहे वो भारत का इतिहास हो या भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन हो, भारतीय राजतंत्र हो, है ना। और इसमें हम लोग शॉर्ट नोट्स देंगे, दो प्रकार के नोट्स होंगी। पहला नोट्स तो ये होगा जिसमें डिटेल होगा, जिसमें आराम से आप पढ़िए समय लगाकर, और एक होगा जो कम समय में आपको मतलब रिवीजन आप कर सकते हैं। बाकी आप अपने अनुसार उसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं, अपने अनुसार आप छोटा भी नोट्स बना सकते हैं समय को ध्यान में रखते हुए। दूसरी चीज़ जो ध्यान देनी है आपको कि इसके लिए आपको ये ध्यान देना है कि यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज तो मिल रहा है, साथ ही साथ आपको गाइडेंस भी मिल रहा है। मैंने कल की वीडियो में बता दिया। और आपको यहाँ पे एक आपकी जो है लाइव एक सेशन चलेगी जिसमें आपकी जितनी क्वेरी है, जितनी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व की जाएगी, है ना। हो सकता है आपको जूम से कनेक्ट किया जाए, है ना, और या फिर जीमेल का जो वीडियो है या फिर गूगल मीट से आपको कनेक्ट करके आपकी हर एक क्वेरी को कंप्लीट किया जाए, ख़त्म किया जाए, ठीक है। दूसरा, आपको बताया जाएगा, क्वेश्चन को एनालाइज किया जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज किया जाएगा। जो क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे एज ए टेस्ट सीरीज उसको आप सॉल्व करेंगे। मतलब मान लो कि अगर आज मैं एक वीडियो आपको एक पढ़ाता हूँ, लेक्चर लेता हूँ, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ही आपको टेस्ट सीरीज मिलेगा, उस टेस्ट सीरीज के बाद आपको सॉल्व करना होगा घर पे, ठीक है। आप उसको डाउनलोड कीजिए या फिर ऑनलाइन जैसे, और ख़ास करके आप जैसे देना आप वैसे दीजिए, और उसका ही जो आप लिखेंगे अगले दिन या एक दिन बाद उसका वीडियो खुद से मैं खुद से मैं एनालाइज करके उसका बनाऊंगा कि उसका आंसर क्या होना चाहिए, आपने कहाँ गलतियां की हैं, आप खुद से मिलाएंगे। यानी उस जो टेस्ट सीरीज मिलेगा उसका एक एनालाइज एनालाइज किया हुआ वीडियो आपको मिल जाएगा, विश्लेषित वीडियो। ये तो बात हुई टेस्ट सीरीज की। दूसरी, इसकी तैयारी मैं चाहूँ तो साठ दिन में करवाऊँ, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि एग्ज़ाम, चूँकि आपका जो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है वो आपका एग्ज़ाम कब पड़ जा रहा है, आपको ये मालूम होगा, एग्ज़ाम आपका पड़ जा रहा है इक्कीस अगस्त को। कब पड़ रहा है? इक्कीस अगस्त, सॉरी एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस को, है ना। The pre exam will be conducted on first August two thousand twenty one and the mains exam will be conducted on eighteen December two thousand twenty one. तो अभी क्या है कि हम लोग दो महीने मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से चलेंगे। आप ध्यान दीजिए, दो महीने मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी जनवरी फरवरी मार्च के मिड तक, ठीक है।
और आफ्टर मार्च के बाद, मार्च के बाद आपका सारा अगस्त का चलेगा, ये ध्यान दीजिएगा, है ना, सारा अगस्त का चलेगा और अगस्त का चलेगा। और इसके तुरंत बाद जैसे ही वो खत्म होगा आपका प्री, फिर मेंस का शुरू हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है कि हम तो चाहे तो पूरा सिलेबस हम लोग साठ दिन में ख़त्म कर दें, लेकिन आपको एक रूटीन में बांध कर चलना चाहते हैं, है ना। ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और कोशिश करेंगे कि हम लोग पहले ही अपना जो है सारा कंप्लीट कर लें, अपना पूरा सिलेबस, ठीक है। अपना पूरा सिलेबस पहले कंप्लीट कर ले, बाद में दो तीन महीने के अंदर या जो भी मैक्सिमम चार महीने के अंदर बाकी आपका रिवीजन और टेस्ट सीरीज चलता रहे, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा। इसके लिए आपको हड़बड़ाना नहीं है। टाइम जो शेड्यूल है, रूटीन है, वो फ्लेक्सिबल है। कोर्स आपको समय पे मिल जाएगा, हर एक कंफ्यूजन क्लियर कर दी जाएगी। अब आती है बात, अब आप जाकर फॉर्म भर लीजिए, जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म भर लीजिए। एक सौ तिहत्तर पोस्ट के लिए, जिसमें R O, A R O, R O A है, ए पी एस का है, ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब आपको ध्यान देना, प्री मेंस के बेसिस पे होगा सिलेक्शन। रिव्यू ऑफिसर का तैंतालीस पोस्ट है, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर समीक्षा अधिकारी का तैंतालीस, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर यानी सहायक समीक्षा अधिकारी के एक सौ पाँच पोस्ट है, रिव्यू ऑफिसर अकाउंट यानी समीक्षा अधिकारी लेखा का चार पोस्ट है, एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी अपर निजी सचिव का इक्कीस पोस्ट है, है ना। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। मैं आपको बताता हूँ जिसका जन्म है ना, मतलब एक जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे के पहले हुआ है वो फॉर्म भर सकता है। मतलब ये ध्यान देना है कि मिनिमम एज इक्कीस है, मैक्सिमम चालीस है, है ना। रिव्यू ऑफिसर के लिए क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया था, बैचलर डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी से, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर के लिए बैचलर डिग्री किसी बैचलर डिग्री है ना, जो कि bachelor's degree from university establish by your law in India है ना, और qualification recognise by government as equivalent thereto, मतलब इसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। ओ लेवल का सर्टिफिकेट आपको D O E A C C society के द्वारा आपको आप अवार्डेड होने चाहिए, आपको आपके पास होना चाहिए, या फिर कोई उस प्रकार का इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, है ना। आपके पास इतनी क्वालिटी हो, आपके पास इतना काबिलियत हो कि आप कम से कम 25 यानी 25 वर्ड, 25 शब्द हर एक मिनट हिंदी में आप टाइप कर सकें। ये मैं ए आर ओ का बता रहा हूँ, सहायक समीक्षा अधिकारी का, है ना। तो ज़्यादातर वैसे अभ्यर्थियों को प्रेफरेंस यहाँ दिया जाएगा जो इंग्लिश में टाइप करते हैं। रिव्यू ऑफिसर अकाउंटेंट का आपके पास बैचलर का डिग्री होना चाहिए कॉमर्स और अकाउंटेंसी में, एक यूनिवर्सिटी जो कि इंडिया के कानूनन मतलब इंडिया के यूनिवर्सिटी से रिकॉग्नाइज्ड हो। आपको हिंदी टाइपिंग का जो नॉलेज भी होना चाहिए देवनागरी स्क्रिप्ट में। एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए आपके पास, या फिर इक्विवेलेंट डिग्री होनी चाहिए। और ट्रिपल सी सर्टिफिकेट भी आपको D O E S C C द्वारा आपको आप सम्मानित होने चाहिए, आपके पास होना चाहिए, या फिर इससे रिलेटेड इक्विवेलेंट कुछ आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। एक सौ पच्चीस रुपया बैकवर्ड क्लास के लिए और अनरिजर्व क्लास के लिए है एक सौ पच्चीस रुपया, शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब कास्ट के लिए पैंसठ रुपया है, जो विकलांग है उनके लिए पच्चीस रुपया है, है ना। ये सिर्फ ऑनलाइन मोड आपका फॉर्म भरा जाएगा। आप इससे पहले इसके लिए आप यूपीपीसीएस की आप ऑफिशियल साइट पे जाइए, प्री एग्जाम का डेट एक आठ को है, मेंस एग्जाम का डेट अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस को है, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो ये तो हम लोगों ने इसके बारे में बात कर लिया है, है ना। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन आया था कि लास्ट ईयर, नहीं लास्ट ईयर वाले बच्चे नहीं कर सकते, आपके पास डिग्री होना चाहिए। जब आप प्री का फॉर्म भरेंगे आपके पास डिग्री होना चाहिए। लेकिन हाँ, आप तैयारी कर सकते हैं, ये आपके लिए बेनिफिट होगा। आप पहले से तैयारी करके रखेंगे, पहली बार में निकाल लेंगे, ठीक है। तो अपने लिए तैयारी कर लीजिए। अब चलिए हम लोग इसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करते हैं। हमने टेस्ट सीरीज के बारे में डिस्कस कर लिया, कैसे पढ़ाई होगी, सारा चीज़ हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। आपको वीडियो लेक्चर रिकॉर्डेड जाएंगे, आपको आ, बेफिक्र रहिए, आपकी सारी प्रॉब्लम्स दूर होगी। अब आते हैं अगली बात पे। देखिए, सामान्य अध्ययन वस्तुनिष्ठ होता है। प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम की मैं बात कर रहा हूँ, दो घंटे का है। सामान्य विज्ञान का, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राजतंत्र और अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति। पांचवें नंबर पर भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार, छठे नंबर पे छठे नंबर पर जनसंख्या, पर्यावरण और नगरीकरण भारतीय परिप्रेक्ष्य में, भारतीय संदर्भ में। सातवें नंबर पे विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन है। आठवें नंबर पे अधुनातन राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम है। नौवें नंबर पर सामान्य बौद्धिक क्षमता है। दसवें नंबर पर उत्तर प्रदेश की शिक्षा और संस्कृति है। और वहीं कृषि, उद्योग, व्यापार एवं रहन सहन और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशिष्ट जानकारी, यानी टोटल दस कैटेगरी, दस सेगमेंट से दस क्षेत्र से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आती है बात कि दस है, है ना, तो ये ध्यान दीजिएगा कि दस यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप ये ध्यान दीजिए कि एक क्लास को कंप्लीट करने में, अगर मैं सामान्य विज्ञान की मात्र बात करूं, भारत का इतिहास का, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का, तो इन सारे का जो है लिस्ट आपको जो है आपको मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको बताता हूं कि इन सारे का कंप्लीट करने में ये आपके पूरा जो दसों कैटेगरी है, जून के लास्ट तक आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जून के लास्ट तक ये कंप्लीट हो जाएगा। ये मैं सामान्य अध्ययन की बात कर रहा हूँ जिसमें सब है, भारतीय इतिहास वगैरह मैंने बताया। पाँच महीना बहुत है आपका, तो मुझे लगता है तीन महीने के अंदर हो जाएगा, है ना, दो या तीन महीने के अंदर, ठीक है। लेकिन मैं पाँच महीना एक्सटेंशन बोल रहा हूँ, अगर मैं आपको तीन महीना बोल दिया, अगर नहीं हो पाया तो, है ना, तो मैं एक लेकर चल रहा हूँ। पाँच महीना बहुत है, मुझे लगता है तीन महीना के अंदर हो जाएगा, तीन या साढ़े तीन महीने के अंदर। अब आती है बात, क्योंकि हमने पूरी डिटेल्स बनाई हुई है। सामान्य हिंदी प्रारंभिक परीक्षा का अगर बात की जाए तो सामान्य शब्द ज्ञान एवं व्याकरण वस्तुनिष्ठ जो कि ऑब्जेक्टिव होता है, ये एक घंटा का एग्जाम होता है, जिसमें विलोम शब्द दस शब्द दस क्वेश्चन आते हैं इसके, ये ध्यान दीजिएगा। वाक्य एवं वर्तनी शुद्ध का टोटल साठ प्रश्न होता है, लेकिन विलोम का दस क्वेश्चन होता है। वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से दस क्वेश्चन, अनेक शब्दों का एक एक शब्द दस क्वेश्चन, तत्सम एवं तद्भव शब्द दस क्वेश्चन, विशेष और विशेषण दस क्वेश्चन, पर्यायवाची शब्द दस क्वेश्चन। ये आपके जीएस के साथ चलेगा ये लेक्चर, ये ध्यान दीजिएगा।
है ना। और ये काफ़ी छोटा सिलेबस है, तो कभी भी बीच में एक महीना गुजरने के बाद ये, क्योंकि इसको समय देकर मैं खुद आपको बता दूंगा, ठीक है। पहले जीएस का हम लोग कंप्लीट करेंगे, दो या तीन महीना लगेगा, इसके बाद पूरा ऑब्जेक्टिव करेंगे, क्योंकि एक बार में दोनों अगर आप लेकर चलोगे तो थोड़ा आपके लिए माइंड का ये रहेगा, प्रॉब्लम रहेगा। खैर उसको हम लोग कर लेंगे। अगर चार लेक्चर जीएस का जाएगा तो एक लेक्चर इसका जाएगा, क्योंकि टोटल जो छः हमने बोला टोटल सात नंबर का होता है, साठ नंबर का, तो ये टोटल जो है आपका जो है एक महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा बढ़िया से, है ना। तो चार लेक्चर अगर जीएस का जाएगा तो एक एक, एक लेक्चर आपका सामान्य शब्द ज्ञान एवं व्याकरण का जाएगा, या तो फिर रेगुलर जाएगा ये सामान्य हिंदी का, इसके लिए बेफिक्र रहिए। दूसरी आती है कि साठ नंबर का टोटल होता है, साठ क्वेश्चन होता है। सामान्य अध्ययन का जो मैं बात कर रहा था उसमें दो घंटे का एग्जाम होता है, एक सौ चालीस क्वेश्चन होता है, एक सौ चालीस नंबर का होता है। अब आती है बात मुख्य परीक्षा की। तो मुख्य परीक्षा में सामान्य अध्ययन ऑब्जेक्टिव होता है, एक सौ बीस क्वेश्चन होते हैं, एक सौ बीस नंबर का, दो घंटे का समय होता है, वही सिलेबस होता है। सामान्य हिंदी एवं आलेखन जो कि सब्जेक्टिव होता है, जिसमें लिखना पड़ता है आपको, अढ़ाई घंटे का होता है, एक सौ बीस नंबर का होता है। दिए हुए गद्यांश का शीर्षक, सारांश एवं तीन रेखांकित अंशों की व्याख्या, इस प्रकार की क्वेश्चन आती है, जो कि तीन प्लस दिए हुए गद्यांशों का शीर्षक से तीन क्वेश्चन आता है, तीन सॉरी तीन नंबर का क्वेश्चन आता है, सारांश से आता है छः नंबर का, तीन रेखांकित अंशों के व्याख्या बारह नंबर का, ज़्यादातर यही होता है मैक्सिमम कि इसी प्रकार का है, तो टोटल मिला के इक्कीस अंक का इधर से आता है। किसी दिए हुए सरकारी पत्र का सारणी यानी सारणी रूप यानी टेबुलर फॉर्म में सार लिखना, सार लेखन, ये पंद्रह नंबर का आता है। पत्राचार्य, जिसमें शासकीय अर्धशासकीय पत्र, कार्यालय आदेश, ज्ञाप परिपत्र, विज्ञप्ति, टिप्पण एवं प्रतिवेदन, अनुस्मारक, इस प्रकार का आपको आता है चौबीस अंक का, है ना। आठ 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 यानी आठ नंबर का शासकीय अर्धशासकीय, आठ नंबर का कार्यालय आदेश, ज्ञाप परिपत्र, आठ नंबर का विज्ञप्ति, टिप्पण एवं प्रतिवेदन, अनुस्मारक, ये पत्राचार आते हैं आठ आठ नंबर के। परिभाषित शब्दावली, है ना। अब हम लोग जो गेस करके आपको देंगे टॉपिक वही आएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। अब चौथा नंबर पे परिभाषित शब्दावली, प्रशासनिक एवं वाणिज्यिक शब्दावली रहता है, अंग्रेजी से हिंदी करना होता है, पांच शब्द पांच क्वेश्चन होते हैं, दस नंबर का यानी दो दो नंबर का, हिंदी से अंग्रेजी पांच क्वेश्चन दस नंबर का, दो दो नंबर का। मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ केवल पांच क्वेश्चन होते हैं, दस नंबर का यानी दो दो नंबर का होता है। कंप्यूटर ज्ञान आपके पास होना आवश्यक है। अब खंड दो में आते हैं अगला, है ना। तो अगला होता है इसी में दूसरा जो जो आपका पेपर है उसमें आधा घंटा के एक और एग्जाम एग्जाम होगा। विलोम शब्द होगा छः क्वेश्चन बारह अंक का, ये साठ अंक का होता है। वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि छः छः क्वेश्चन बारह अंक का, अनेक शब्दों के एक शब्द छः अंक छः क्वेश्चन बारह अंक का, तत्सम एवं तद्भव शब्द छः क्वेश्चन बारह अंक का, विशेष और विशेषण छः क्वेश्चन बारह अंक का। हिंदी निबंध आपका आएगा, तीन घंटे का होता है 120 नंबर का होता है, यानी चालीस, ये ध्यान देंगे, हम लोग इस पर डिस्कस कर लेंगे। चालीस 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 नंबर का तीन क्वेश्चन होता है, चालीस नंबर का। इस प्रश्न पत्र के अंतर्गत तीन प्रश्न होंगे। प्रत्येक प्रश्न के एक एक शीर्षक क, ख, ग का चयन करते हुए दी गई शब्द सीमा में कुल तीन निबंधन, निबंध लिखने होंगे। अब मैं बताऊंगा कि समय सीमा, शब्द सीमा छः सौ है तो क्या साढ़े छः सौ लिख सकते हैं, इसका मैं पूरा बताऊंगा। ऐसे का पूरा निचोड़ आपको निकल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। It's a very easy syllabus, काफ़ी आसान सिलेबस है। साहित्य और संस्कृति, सामाजिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र से क्वेश्चन आएंगे चालीस नंबर का एक में। दूसरा आपको मिलेगा क्वेश्चन, उसमें तीन होगा क ख ग, जो कि विज्ञान एवं पर्यावरण एवं प्रौद्योगिकी से होगा, आर्थिक क्षेत्र, कृषि एवं व्यापार से होगा, कोई एक होगा, है ना, मतलब इन तीनों में से कोई एक क्वेश्चन छाट के दिया जाएगा तीनों क्षेत्र से, चालीस अंक का होगा, सब शब्द सीमा छः सौ। तीसरा होगा राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, प्राकृतिक आपदाएं, भूस्खलन, चक्रवात, भूकंप, बाढ़, सूखा इत्यादि राष्ट्रीय विकास योजना, छह सौ शब्द का होगा और मान लीजिए कि चालीस अंक का होगा। तो टोटल मेंस का मिलाकर उधर 120 हो गया पेपर वन में, पेपर टू में 160, इधर पेपर जो कि हिंदी वाला है निबंध का, इसमें 120, तो 120 प्लस 160 प्लस 120, 400 नंबर का टोटल मेंस होता है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। और आप इसमें से अगर 60 परसेंट भी मार्क्स ला लेते हैं, यू विल बी टॉपर, आप टॉप कर जाएंगे। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, इंटरव्यू नहीं होता है, है ना। डॉक्यूमेंट्स आपको ध्यान देना है, आपके पास अगर प्रोविजनल है तो फॉर्म भरते समय हो जाएगा, नहीं तो आपको पूरा सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। एज अगर आप ये चीज़ ध्यान, जो भी क्वेश्चन होगा आप पूछ सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हालांकि 60 से 70 दिनों के अंदर आपका जीएस का कंप्लीट हो जाएगा, इसके लिए बेफिक्र रहिए, सारा नोट्स मिलेगा बना बनाया हमारी तरफ से, है ना। आपको टाइम टेबल भी दे दिया जाएगा कैसे क्या पढ़ाई करना है। वर्किंग प्रोफेशनल के लिए मिल, जो काम करने वाले लोग उनके लिए, जो गृहिणी है उनके लिए, जो छात्र कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए, जो तैयारी खास करके कर रहे हैं उनके लिए, ये सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। तो हमने सारी चीज़ों पे डिस्कस कर लिया, अगर कोई चीज़ छूट गया हो तो आप हमें ज़रूर बताएं। हाँ, इसमें स्कीम्स भी पूछे जाएंगे, योजना, ये चीज़ ध्यान देंगे। इसके करंट अफेयर भी आपको मिल जाएंगे, यानी समसामयिकी आपको मिल जाएगी। तो वीडियो देखने के धन्यवाद।